दोस्तों, आजकल डेंगू के केस बहुत अधिक देखने को मिल रहे हैं। अगर आप में भी डेंगू जैसे लक्षण जैसे तेज़ बुखार होना, सर दर्द होना, बदन दर्द होना, मांसपेशियों व जोड़ों में दर्द होना, जी मिचलाना व उल्टी होने जैसे लक्षण देखने को मिलते हैं तो आपको तो आपको अपने नज़दीकी चिकित्सक के पास जाना है और अपना डेंगू का टेस्ट करवाना है। अगर एंटीजन रिपोर्ट और सीबीसी रिपोर्ट पॉजिटिव आ जाती है तो आपको बिल्कुल भी घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपने अपने चिकित्सक से नियमित परामर्श लेते रहना है। आहार में आप अधिक मात्रा में पेय पदार्थ का सेवन करें, जैसे पानी का अधिक मात्रा में सेवन करें, गिलोय के रस का सेवन करें, पपीते के पत्तों के रस का सेवन करें और alovera के जूस का सेवन करें। इसके अतिरिक्त आपने पौष्टिक आहार लेते रहना है और रेस्ट करना है। दोस्तों, अब Homeopathic treatment की बात करते हैं तो homeopathy में मैं आपको दो मेडिसिन बताऊंगा। पहली मेडिसिन है यूपेटोरियम मदर टिंचर और दूसरी मेडिसिन है रस्टॉक्स 200। आपने यूपेटोरियम मदर टिंचर की 20-20 बूंद सुबह, दिन, शाम और रात चार बार लेनी है और वहीं रस्टॉक्स 200 की दो दो बूंद एक चम्मच पानी के साथ सुबह और शाम दो बार लेनी है। दोस्तों, अगर आप इस प्रकार से मेरे द्वारा बताई गई मेडिसिन और आहार का सेवन करते हैं तो आपका डेंगू का बुखार जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा और आपका प्लेटलेट का लेवल भी बढ़ने लगेगा। अगर आपको यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक यह जानकारी पहुंच सके। Thank you.